जहन दोस्तों दोस्तों आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेद यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज मैं दो मुद्दे लेकर आएँ आपके लिए पहला मुद्दा आपके सामने पैंसन भोगियों के लिए अच्छी खबर खबर क्या है 65 कोविट के टैम पर 18 महिने का महंगाई भत्ता नहीं मिला है करमचारियों को पैंसन भोगियों को अब जो चुनावी दोर आ रहा है उसमें सरकार की तरफ से बड़े-बड़े तोफे दिये जा रहे हैं तो क्या वो 18 महिने का महंगाई भत्ता भी मिलेगा इसके उपर तो यह दो खावरें तो पहले देखते हैं पैंसन भोगियों के लिए जो 5% पैंसन भड़ने वाली बात है 65 में 이제 कि तर इसके आहिया है उसमें क्या कहा गया और यह ख़वर कहां से के लिए तो दोस्तों पहली ख़वर जो पैंसन भोगियों के लिए है यह अमर जाला में पिरकासित हुए जैसा कि आप देख रहें 65 वर्ष से और हर 5 साल में 5 परसेंट ज्यादा पैंसन देने पर विचार करें सरकार यानि कि पैंसन भोगियों की कुछ समस्याइं थी उनकी समस्याओं के उपर संसद्य सम्ती का गठन हुआ था संसद्य सम्ती ने कुछ करेंडेशन दिया है और क्या मैं उनकी तरफ से कहा गया है कि मौजूदह समय में 80 साल जब पैंसनर की उमर हो जाती है तब उसकी पैंसन में बढ़त्री की जाती है उसको उनका कहना है कि अब 65 साल से शुरू कर देना चाहिए यानि कि 65 साल पर 5 परसेंट उसके बाद 75 साल पर फिर 5 परसेंट इस तरह से हर 5 साल पर 5-5 परसेंट उनकी पैंसर में बढ़ोतरी होनी चाहिए दूसरा उनकी शिपास थी कि Department of Pansion and Pansons wellfare को different different मंत्राल्यों को जैनि कि जिन-जिन मंत्राल्य के pansioner हैं उनको ये कहिना चाहिए कि उनकी जो pension भोगियों की जो सिकायत है उनका फटा-फट समाधान हो वो उल्जी ना रहे दूसरा उन्होंने कहा कि इन मंत्रालियों के सामने मामले उठाए और समय पर समाधन करवाए यानि कि मंत्रालियों के सामने पैंशन भूगियों के जो मुद्दे हैं उनको टाथ मेकता दी जाए और उनके जो मुद्दे हैं उनका अर्ली से अर्ली से अर्ली सेलिशन होना चाहिए, समाधान होना चाहिए तीसरा उनका कहना है कि Quality Counseling of India के जरिये संबंदित एजेंसियों की पैंसन स्विकृति आवंटन प्रोसेशिंग वो भूगतान यानि Disbursement पिरक्रिया में सुधार करें चोथी दोस्तों उनकी सिफार्ज क्याती जो एजेंसियां वो विभाग सिकायतों के निस्तारण में देरी की बज़े बन रहे हैं उनसे जवाब मांगने की विवस्था भी विवाग बनवाए यानि कि जो ऐसी एजेंसियां जिनकी वज़े से देरी हो रही है उनसे ऐसी विव सिफारिस की है और उन्होंने Department of Pension in Pension Welfair से कहा है कि मंत्राले के सामने केस को मजबूती से रखें अगर दोस्तों ये संसेदिय समते की जो recommendation है अगर ये डियोपीडी मान लेता है वित मंत्राले मान लेता है तो ज्यादा से ज्यादा पैंसन भोगियों को इसका लाब मिलेगा यानि कि 80 साल की एज तक तो बहुत कम पैंसन भोगी सर्वाइव कर पाते हैं उनको 65 से इसका benefit मिलना सुरू हो जाएगा जो कि एक बहुत ही अच्छा कदम होगा अब देखें दोस्तों दूसरी खावर जो कि वाके बहुत इंटेस्टेड है जैसा आप सामने देख रहे हैं चुनाव से पहले एक और तोफा CM25 को बाटेंगे एक लाख मोबाइल फॉन और टेबलेट आपको पता है चार-पांस राज्जों में चुनाव होने वाले हैं और इस समय राजनेता बड़ी-बड़ी पार्टियां बड़े-बड़े वायदे कर रहे हैं बोटरों को लोभाने के लिए वो आपका पैसा लोगों में बाटने की घोशना हो रही है यह गोशना क्या है बीए से लेके एमडी बीटेक एमटेक पीएजडी के चात्रों को यह मोबाइन और टेबलेट तोफे के रुप में बाटे जाएंगे अच्छी बात है आप दीजिए दोस्तों यह बोटरों को लोभाने का एक धंदा है जो हर राजनीतिक पार्टी करती है लेकिन क्या यह राजनीतिक पार्टी स्टूडेंटों से इस तरह की घोशनाय करके बोट लेना चाहती है लेकिन जो करमचारी जिनका हक है जिनको वो मिल रहा था महेंगाई भत्ता जो कोविड के टैम पर 18 महिने का नहीं दिया गया क्या उनको महेंगाई भत्ता नहीं दिया जा सकता क्या वो वोटर नहीं है क्या वोट नहीं देते हैं तो यह सही समय है कि जितने भी यूनियनों के लीडर जितने भी सोशल मीडिया पर एक्टिव लोग हैं उन सब को पैंसन भोगियों की केंद्रिय करमचारियों की जो एंप्लोई हैं उनके महंगाई भत्ते की यह मांग इस वक्त जोर तोर से उठानी चाहिए अगर इस तरह से देखिए दोस्तों यह जो टेबलेट और फॉन बाटे जा रहे हैं यह 2,035 करोड रुपेस पर खर्त होने वाले हैं तो क्या करमचारियों का महंगाई भत्ता नहीं दिया जा सकता जरूर दिया जा सकता है क्या वो बोटर नहीं है क्या वो बोट नहीं देते लेकिन वो अपने बोट की डिमान नहीं करते बाकी लोग अपने बोट की कीमत मांग लेते हैं तो दोस्तों जिस तरीके से बोट पाने के लिए लुभावने वाइदे किये जा रहे हैं उसी तरीके से जितने भी जवान हैं क उनके लीडरों ने सोशल मीडिया पर जो एक्टिव हैं उन्होंने करमचारियों के 18 महिने के महेंगाई बत्ते की मांग भी राजनेताओं के सामने पार्टियों के सामने रखनी चाहिए यह सही समय है हो सकता है कि इनका भी इस समय भला हो जाए और आपकी इस पर क्या रहा है क नहीं रखी चाहिए अपने कमेंट जरूर दें कमेंट्स बॉक्स में तो दोस्तों यह थी जानकारी आज की इस वीडियो में फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों जैहिं जै भारत